फ्रेंड्स, आज मैं आपको बड़े आसान तरीके से फंदे डालना सिखाऊंगी। जब भी हम स्वेटर बुनना शुरू करते हैं, हमें सबसे पहले फंदे डालने आने चाहिए ताकि हम आगे स्वेटर बुन सकें। हमारे पास ऊन और सिलाई है। ऊन का ये सिंगल धागा है। फंदे डालने के लिए हम इसे डबल करेंगे। ये हमने धागा डबल किया, इधर हमने एक गांठ लगा ली, ये सिलाई। अब ये गांठ वाला जो हिस्सा है, ये गांठ, ये हम यहाँ ले आए सिलाई के ऊपर। गोले वाले हिस्से की तरफ का धागा जो सिंगल है वो हमने पैर के अंगूठे पर लपेटा। इधर हमारा सिंगल धागा, ये हमारा डबल। अब हम फंदे डालना स्टार्ट करेंगे। डबल वाले धागे को उंगली से पकड़ा, ऐसे किया, बीच से सिंगल धागा निकालकर सिलाई के ऊपर डाला, डबल वाले धागे की तरफ खींचा, फिर डबल, डबल, ये फंदे डालने का सबसे आसान तरीका है। अब ये मैंने कुछ फंदे डाल लिए हैं। अब हमारा ये जो धागा यहाँ बचा, मैंने इसको फोल्ड करके ऐसे गांठ लगा ली। ये जो इस तरह चैन बनी हुई है, ये दिख रही है ना, ये हमारा सीधा हिस्सा माना जाएगा। दूसरी तरफ देखो, इसे हम उल्टा हिस्सा कहेंगे। इधर अलग-अलग फंदे दिख रहे हैं, इधर देखो सीधी चैन दिख रही है। अब इस तरफ से हम बॉर्डर बनाना शुरू करेंगे। ये देखो, मैंने दूसरी सिलाई ली, पहले फंदे में डाली। अब ये धागा लिया, सिलाई के ऊपर से लिया और अपनी तरफ निकाल लिया। अब दूसरे में इस तरह मैंने दो फंदे बुन लिए। अब मैं धागा अपनी तरफ करती हूँ, ये धागा अब मैं अपनी तरफ करती हूँ ऐसे। अब मैंने इस फंदे में डाला, अपनी तरफ करके इसे बुन लिया। अब दूसरे फंदे में डाला, इसे बुन लिया। अब मैं धागा पीछे की तरफ करती हूँ, जैसे पहले हमने दो फंदे उतारे थे, इसी तरह अब मैं ये फंदे उतारूंगी।
अब फिर दूसरा फंदा, फिर धागा अपनी तरफ। अब दूसरा फंदा। इस बॉर्डर को हम दो सीधे और दो उल्टे फंदे का बॉर्डर कहते हैं। ये बॉर्डर मैंने पहले से बनाकर रख रखा है, ये देखो, बहुत ही stylish border है और स्ट्रेचेबल है। इस बॉर्डर को हम दो उल्टे और दो सीधे का बॉर्डर कहते हैं। दो फंदे उल्टे, दो सीधे। ये देखो, ये दो सीधे फंदे, ये दो उल्टे फंदे। अपनी अगली वीडियो में मैं आपको इस बॉर्डर के ऊपर दो रंग का स्वेटर बुनना सिखाऊंगी। बड़े और छोटे के हिसाब से कितने फंदे डाले जाते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगी। फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर कीजिए। मुझसे जुड़े रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।